हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel multi infotech में। आज हम एक ऐसे टॉपिक पे बात करने वाले हैं जो कि हर तरह, हर जगह, हर प्लेटफॉर्म पे जहां देखो वहां एकदम पॉपुलर है, वायरल है और पर्सन टू पर्सन ये काफ़ी मतलब कनेक्ट करते जा रहा है। और इस टॉपिक का नाम है hyper fund. तो आज हम इस टॉपिक पे चर्चा करेंगे कि क्या hyper fund क्या है और हमें इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं, और ये कैसे, मतलब कितना इसका कौन सा स्कीम है और किन किन को इस पे इन्वेस्ट करना चाहिए। तो इन्हीं सब टॉपिक के बारे में आज हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। तो दोस्तों, वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आपको बता दें कि अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब बटन दबा करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें। और आपके कुछ सवाल है, आप कुछ बताना चाहते हैं या कुछ पूछना चाहते हैं तो नीचे कमेंट बार में, कमेंट सेक्शन में आप अपना कमेंट रख सकते हैं। तो दोस्तों, बिना किसी देर किए चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। तो दोस्तों, hyper fund, ये hyper fund एक सब, ये क्या है, मतलब hyper fund आजकल हर जगह पे देखता हूँ, हर कोई इसी के बारे में चर्चा कर रहा है। मुझे भी काफ़ी व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, मैसेंजर पे इसके बारे में मतलब इंफॉर्मेशन शेयर करते हैं लोग कि आप भी कर लो, ये कर लो, वो कर लो। तो मैंने सोचा कि क्यों ना इस टॉपिक पे एक बार थोड़ा अच्छा से अध्ययन करके, थोड़ा इन्फॉर्मेशन गेन करके आप लोगों को भी कुछ बताया जाए कि ये क्या है। तो दोस्तों, इसका एक डेफिनेशन से शुरू करते हैं hyper fund. ये तो hyper fund एक फाइनेंशियल कंपनी है जो कि उच्च रिस्क वाले बिजनेस में अपना इन्वेस्टमेंट करती है। ये जो अपना इन्वेस्टमेंट है वहाँ पे इन्वेस्ट करती है जहाँ से बहुत ज़्यादा इनकम जनरेट हो उच्च रिस्क के साथ में। ये उन कंपनियों में अपना इन्वेस्टमेंट करती है जो कि टेक्नोलॉजी की दुनिया में बहुत जल्दी से तरक्की करते हैं। ये अपना इन्वेस्टमेंट एक स्पेशलाइज फार्मूला के तहत करते हैं। ये कंपनी में एक ग्रुप है जिसमें फाइनेंस, टेक्नोलॉजी और डिजिटल करेंसी की दुनिया की बड़ी बड़ी हस्तियां रहते हैं। ये एक ग्रुप है जिसमें फाइनेंस और डिजिटल करेंसी की दुनिया की हस्तियां हैं और वो लोग एक डिसाइड करते हैं अपना कि हमें कहाँ पे इन्वेस्टमेंट करना है। स्पेशलाइज फार्मूला के तहत एक डिसीजन लेके अपना इन्वेस्टमेंट करते हैं वहाँ जहाँ से आपका हाई ग्रोथ हो, वो भी डिजिटल दुनिया में, डिजिटल मार्केटिंग में, डिजिटल प्लेटफॉर्म में अपना इन्वेस्टमेंट करते हैं जहाँ से उच्च रिटर्न्स मिले, वो भी रिस्क के साथ। जहाँ ये इन्वेस्टमेंट करते हैं वहाँ हाई रिस्क होता है, हाई रिस्क के साथ ये इन, इनका हाई रिटर्न्स भी होता है। तो बस यही है इनका ये डेफिनेशन में। ये एक कंपनी है, कैपिटल फॉर्म बेस्ड कंपनी है जो कि उच्च रिस्क में अपना इन्वेस्टमेंट करती है जहाँ से हाई रिटर्न्स मिल सके।
स्पेशली ये डिजिटल करेंसी और टेक्नोलॉजी में अपना इन्वेस्टमेंट करते हैं। तो दोस्तों अब आते हैं स्कीम पे। इन कंपनियों ने स्कीम निकाला है अपना एक, कि इनका स्कीम है कि आप इनका इनसे पहले कनेक्ट करने के लिए, आप इनका मेंबर बनने के लिए तीन सौ डॉलर, पाँच सौ डॉलर और हज़ार डॉलर का स्कीम है, तीन अलग अलग। आप इसमें किसी भी स्कीम का ज्वाइन करने के लिए एक इनमें से सेलेक्ट करना होगा। या तो आप तीन सौ डॉलर वाला प्लान लीजिए, या पाँच सौ डॉलर वाला, या थाउजेंड डॉलर वाला। तो इनका कहना है, इन्होंने अपने वेबसाइट पे इन्होंने अपने एक पी डी एफ फाइल बना करके जानकारी दिया है लोगों को, वेबसाइट पे बताया है कि ये आपको जिस दिन आप इनका मेंबर बनते हैं उसी दिन से ये आपको रिटर्न्स देना शुरू कर देते हैं। One point five percent, two percent, three percent इसी तरह आपको ये अपना रिटर्न्स देते हैं, आपका जितना इन्वेस्टमेंट है उसी के हिसाब से। और आपका चंद दिनों में ये आपका ये कुछ दिनों में आपका इन्वेस्टमेंट जो है ये रिटर्न्स हो जाएगा, मतलब कंप्लीट हो जाएगा, वो भी थ्री टाइम्स। जैसे आप तीन सौ डॉलर इन्वेस्ट करते हैं तो ये नाइन हंड्रेड डॉलर्स आपको रिटर्न देंगे। आ, इनका जो भी ये है, आप एक बार भी खुद से जाके अगर आप इंटरेस्टेड है तो आप इनका वेबसाइट विजिट कर सकते हैं और वहाँ पे इन्होंने अपना पी डी एफ फाइल बना करके सारी जानकारी दे रखे हैं। बहुत सारी स्कीम है और फाइव हंड्रेड डॉलर का है, one thousand hundred one thousand dollar का है। तो जैसे आप इन्वेस्टमेंट करता है उसी तरह आपको जितना आप जितना का आप प्लान करते हैं उसका डेढ़ परसेंट दो परसेंट रिटर्न मिलता है। तो इनका एक और मतलब ये है स्कीम है कि आप अगर आप खुद एक इनका मेंबर है, अगर आप किसी और को रेफर रेफर करते हैं तो फिर उसका उन्होंने जितना प्लान लिया है उसका चंद कुछ परसेंट आपको भी मिलता है, इसमें उसका कुछ परसेंट आपको भी as a bonus, as a reward आपको मिलेगा। फिर उन्होंने जिसको मतलब रेफर किया है, फिर वो अगर दूसरे को रेफर करते हैं तो फिर उनका जितना का रेफर है इस तरह आपको पर्सन टू पर्सन ऐसे कुछ ना कुछ आपको रिवार्ड मिलता रहेगा। तो यह इस तरह एक चेन बनाने का प्रक्रिया है, ये कम्युनिटी बनाने का प्रक्रिया है। ये कंपाउंड इंटरेस्ट पे काम करते हैं। इनका बताया गया है स्कीम में कि अगर आपका जो इंटरेस्ट आता है, अगर आप उसको फिर उसी में इन्वेस्ट कर दें, आप उसको विथड्रॉ नहीं करें, तो ये कंपाउंड इंटरेस्ट के बेस्ड पे काम करता है। तो बाकी बहुत सारी जानकारियाँ है इसी स्कीम संबंधी, वो मैं आपको कम्प्लीटली नहीं बताना चाहता हूँ क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा बन जाएगा और इस तरह संभव भी नहीं है। और दोस्तों मैं ये बता दूँ कि जो भी मैं इस अभी आपको बता रहा हूँ ये मेरा पर्सनल खुद का विचार है, मैं ना ही किसी से प्रेरित हूँ और ना ही मैं इसका खंडन करता हूँ, बस अपना एक पर्सनल इन्फॉर्मेशन, पर्सनल विचार आपको बता रहा हूँ। तो अब स्कीम के बाद अब चलते हैं कि ये किन लोगों के लिए है और क्या इन्हें इनमें आपको इन्वेस्ट करना चाहिए हर कोई बता रहा है कि हाँ इसमें तो पैसा रातों रात बन जाता है, मतलब इन्वेस्ट करो और फटाफट अर्निंग करो। तो चलिए इसके बारे में भी आपको बताते हैं कि क्या आपको इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं। दोस्तों ये एक कंपनी जो है ये कम्प्लीटली डिजिटल इन्वेस्टमेंट है, डिजिटल प्रकार का इन्वेस्टमेंट है। इसमें आपको जो भी करना है, ना कोई आपको मतलब वाउचर मिलेगा, ना कोई आपको रिसिप्ट मिलेगा, ना आपने किसी पर्सन को जाके ये पैसा देना है ताकि आप कल उससे जाके मतलब वो मांग सके कि हाँ मेरा पैसा वापस कर दो। और दोस्तों आपको ये बात जान ले कि जो भी आपको मतलब बताएगा ना कि ये हाँ इन्वेस्टमेंट कर लो, आपको जो भी इन्फ्लुएंस करेगा, आपको जो भी प्रेरित करेगा कि ये ऐसा है वैसा है, आप इन्वेस्टमेंट कर लो, लेकिन वो हर बात बोलेगा, लेकिन लास्ट में ये नहीं बोले, ये बोलेगा कि हाँ इन्वेस्टमेंट तो करो लेकिन आप अपने हिसाब से करो, कल को ये मत कहना कि मैंने ही किया है, आप अपना डिसाइड लो, मुझ पर मतलब ब्लेम नहीं करो। वो पहले ही आप मतलब आपको क्लियर कर देगा, वो जिम्मेवारी नहीं लेगा कि हाँ मेरे कहने पे तुमने किया चलो ठीक है। वो खुद सब कुछ बताएगा आपको, इसके सारे मतलब फायदा बताएगा, ये कर लो ऐसे कर लो, इतना मिलेगा उतना मिलेगा, इतना दिन में ये हो जाएगा। सब बताने के बाद क्या कहेगा कि आपको खुद करना है, आपने खुद रिस्क कीजिए, आप अपने खुद माइंडसेट पे कीजिए, अपना खुद का डिसीजन लीजिए, मुझको आप कल को ये नहीं कह सकते कि हाँ तुमने कहा तो मैंने किया, ये बता देंगे। तो और इसमें और क्या है कि जो भी आप इन्वेस्टमेंट करते हो आपको ना तो रिसिप्ट मिलेगा ना कुछ वाउचर मिलेगा, बस आपका एक क्या होगा, अकाउंट होगा। जाइए आप अपना hyper fund अकाउंट में लॉगिन कीजिए और देखिए जस्ट वहाँ पे एक फिगर है कि हाँ आपका पैसा बढ़ रहा है, कल इतना था तो आज इतना है, तो आज इतना है, तो आज इतना है, बस यही है, डेली आपका ग्रो हो रहा है। और इसमें एक बात क्या इसका है कि इस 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 मतलब इन्वेस्टमेंट से गवर्नमेंट का कोई कंसर्न डायरेक्टली नहीं है। आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, इससे आपका गवर्नमेंट का कोई मतलब लेन देन ऐसा कुछ डायरेक्ट नहीं है। कल को आपको कुछ होता है तो आप इस पे ना ही तो कुछ, ना तो किसी प्रकार का आप केस कर सकते हैं, ना ही कोई लीगल एक्शन ले सकते हैं। और ये पूरी तरह से इसका ना तो कोई फिजिकल ऑफिस है हमारे लोकल एरिया में, ताकि कल को हमें कुछ क्वेरी हो या कुछ प्रॉब्लम हो तो हम उनसे पूछ सके। इसका जो भी है ना, ये बस पर्सन टू पर्सन स्प्रेड होते जा रहा है। आज मैंने उनको कहा, उन्होंने उनसे कहा, उन्होंने फिर उनसे कहा, ऐसे करते करते एक लोकल चेन बन गया है, लोकल कम्युनिटी डेवलप होते जा रहा है इसका। और इसका ना ही कोई आप हमारे लोकल कम्युनिटी में कोई ऑफिस है, ना ही कोई इसका एजेंट है, ना ही कोई कॉल सपोर्ट है ताकि हम कुछ क्वेरीज अपना पूछ सके, मतलब कुछ नहीं है। बस ये ये बस एक बातों ही बातों में ये फैलता जा रहा है। इन्होंने उन्होंने उन्होंने ऐसे करते करते पर्सन टू पर्सन डेवलप होते जा रहा है। ना तो कोई इसका फिजिकल कंपनी है, ना तो कोई फिजिकल इनका कुछ पर्सन है, कोई ना ही इनका एजेंट है, ना ही कोई कस्टमर केयर हेल्पलाइन है, कुछ नहीं है। बस इनका वेबसाइट है, जो भी है वेबसाइट है, और पर्सन टू पर्सन ये स्प्रेड होते जा रहा है। और जो पर्सन आपको बताया इसके बारे में वो फिर ये नहीं लेगा कि जिम्मेवारी नहीं लेगा कि हमने आपको बताया है इन्वेस्टमेंट करने की, सब कुछ बता देगा, लास्ट में कहेगा आप अपने हिसाब से करो, मैं नहीं कह रहा हूँ। तो अब बारी है कि क्या हमें इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए। तो दोस्तों देखिए, जहाँ हाई रिस्क होता है वहाँ हाई रिटर्न्स भी होता है। ये बात तो आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ, सब कोई जानता है। तो अगर आपके पास कुछ एक्स्ट्रा पैसा है, कुछ एक्स्ट्रा इनकम आपने मतलब जनरेट करके रख रखा है और पैसा सेव करके रख रखा है कि चलो इसको इन्वेस्टमेंट करने के बाद मुझे कुछ दिक्कत नहीं है, फिजिकल क्राइसिस मतलब इकोनॉमिक क्राइसिस नहीं होगा, और तो आपको कल को वो पैसा खो जाने पे और या लॉस होने पे भी कोई मतलब ज़्यादा असर ना करे, तो उस टाइप से आप इसको, उस टाइप का आपके पास सेविंग्स है तो आप इसको ट्राई कर सकते हैं। फिर आप you can think for it. So अगर आपके पास कुल मिला के यही है कि आप किसी तरह का एक्स्ट्रा इनकम रखे हुए हैं जो कि आपका यूज में नहीं है, तो आप उन इनकम से आप ट्राई कर सकते हैं, आप ऐसा कर सकते हैं, एक बार बिल्कुल ट्राई कर। मैं ये नहीं कहता कि ये ख़राब है या फिर ये बढ़िया है, वही वाला बात है ना दोस्तों, जो भी मतलब आपको बताएगा कि ये ऐसा करो वैसा करो, बाद में वो कहेगा आप खुद पे करो, मुझे इसमें नहीं घसीटो, मैं इसमें इसका मतलब श्रेय नहीं लेता हूँ। वैसे ही है। तो कंपनी बढ़िया है, मैं ये नहीं कहता कंपनी ख़राब है या फिर ऐसा है वैसा है। बहुत बड़े बड़े हस्तियाँ हैं इन कंपनियों में। आप यूट्यूब पे काफ़ी सारा वीडियो भरे पड़े हुए हैं जो कि आपको इन्फ्लुएंस करेंगे कि हाँ आप कर लो कर लो कर लो, आप मेंबर बनाओ, आप कम्युनिटी बनाओ, आप पर्सन टू पर्सन लिंक करो, आपको रेफर रिवार्ड मिलेगा, ऐसे करते बहुत सारा। लेकिन मेरा क्या कहना है कि कल को आपको मतलब कोई परेशानी होता है, कोई दिक्कत होता है, तो फिर आप क्या करेंगे? आप कहाँ कहाँ जाके किससे पूछेंगे कि हाँ मुझे मेरा वापस करो, मुझे ऐसा हो गया वैसा हो गया? कोई नहीं है, आपको कोई नहीं मतलब मिलेगा, किससे पूछेंगे आप? जिसने जिसने आपको रेफर किया वो वो तो शुरू में ही बता चुका है कि मैं जिम्मेवारी नहीं लूँगा। तो कुल मिला के बात ऐसा है, ना ही इसका कुछ कस्टमर केयर है, ना ही कुछ हॉटलाइन नंबर है, ना ही कुछ, सब कुछ मैंने बता ही दिया। तो आप अपने हिसाब से आप थिंक करें। आपको इसके टॉपिक पे ज़्यादा नॉलेज चाहिए तो आप इसका वेबसाइट पे जाए, इसका वेब यूट्यूब पे जाके सर्च करें। अगर आप, आप समझ में आता है तो आप इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं, वरना आप छोड़ सकते हैं। तो कुल मिला के बात दोस्तों यही है। आपको ये अगर मेरी बात कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके बताइए। ना ही मैं आपको इन्वेस्ट करने के लिए कहूँगा और ना ना करने के लिए कहूँगा, आप अपने हिसाब से करो। थोड़ा सा मुझे जो इसमें लगा मैंने अपना बात आपसे शेयर किया। तो बस इतना कहते हुए अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। इस तरह मैंने अपना खुद का एक पर्सनल व्यू दिया है। तो thank you so much. आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं किसी अगले वीडियो के साथ में।
तब तक के लिए दोस्तों, stay happy, stay fit, keep learning and good bye.